तो हमारे चैनल में हम डाइनोसौर्स की बात करते हैं मगर आज हम कुछ अलग करने वाले हैं आज हम डाइनोसौर्स के बारे में बात नहीं करेंगे आज हम बात करेंगे किसी और प्रानी के बारे में कोलकाता में इंडियन म्यूजियम के शिवालिक ग्यालरी में एक देखने लायक फोसिल है ये ये फोसिल है आज के हाथी का एक करीबी रिष्टदार स्टेकोडॉन गनेशा की जो आप विलुप्थ हो चुका है ये प्रानी मियोसीन इपॉक से लेकर क्लिस्टोसीन इपॉक के अंत तक रहते थे यानि कि करीब एक करोर साल पहले से लेकर शायर पाच हजार साल पहले था ये प्रानी करीब चार मीटर यानि की सारे बाड़ा फीट उचा था जियोलोजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के सौ साल पूर्ति पर इंडियन पोस्टेज ने इसका स्टैंप भी निकाला था एक के अम्रा जा फोसिल दर एक्षी है एक राक्त प्रिह रिंडरीन स्टैंप नम्स्टेगोदन गनेशा ने बां डायनोसार अमारा यावार अनेक वाट ना नेक कोड मने में सांसोरीक पीरियेदेर अनेक कोडे प्लीस तो सीनी पोक है एधाना हाती पावा जाता है एधाना हाती पावा जाता है और भॉझे बाट सेन गोनेशे नामेर पोड़े विशी दे नामदावे छे से टेगोड़न गनेशा हाथियों का एक और रिष्टेदार है मैस्टोडॉन जो अपने दातों के लिए बहुत फेमस है ये दात पाच मीटर यानिकी 16 फीट तक लंबे हो सकते थे इसके मोलर्स और प्री मोलर्स हमने म्यूजियम में देखे है मैस्टोडॉन कई हद तक आज के हाथियों की तरह ही लिखते थे मगर वो घने बालों से ढके हुए थे बिल्कुल हमारे जाना पहचाना विलुप्त हादी मैमत की तरह मैस्टोडॉन्स नियोसीन से लेकर लेट प्लिस्टोसीन यानि की करीब पचास लाक साल पहले से लेकर ग्यारा हजार साल पहले तक रहते थे ये जुंड में घुमते फिरते थे और करीब 3 मीटर यानि की 9 फीट तक उचे हो सकते थे मैस्टोडॉनर की हाट मैस्टोडॉनर हाथी राग़ेश। मैस्टोडॉनर फूर होद बूध बहुत ही बड़ा खोप्री है पेलियो लॉक्सोडोन नमाडिकस का ये भी एक प्रिहिस्टोरिक विलुप्थ हाती है जिसके फॉसल्स पहली बाल महाराष्टर के नासिक में मिला था ये प्लिस्टोसीन इपॉक में पूरे एशिया में फैले हुए थे और करीब 24,000 साल पहले विलुप्थ हो गए तक उचा था और वजन में करीब 22 टन का था इसी वजय से कई साइन्टिस्ट्स पैलियो लॉक्सोडोन को धर्ती पर चलने वाला सबसे बड़ा स्तनपाई जीव मांते है युद से नेमाडिक어स。 पैलियो लॉक्सोडोन मादिकास रह प्रिस्टसीं, जो बऻिए ममतना अधी बाँने ऐदे रह ममतने दी टनी ऑलियो हाथी ता फेमाज युकारने पैलियो लॉक्सों नेमाडिकास य,"ग पाट्टीगुलर्स्पीशिस्ता करे 10 साइन्टिस्ट और पेरियोंटरलोजिस्टा होने करें चेक एटाई हच्छे आजपोचन तो लाच्छेस लैंड मैमल लैंड थाका समस्तों मैमल दे मोट्टे अपचे बड़ो फोने करा हुआ हाए अगे चाहा हाड एदे खावा गाएछे में ली दूतो पेकिमेंटे के एज पेपड़े जाना काचे से इस कालिटाई और दूतो फिमर पावागा से अहिए दूतो फिमर आगता थे के एजे हाई आंदस पाणा भाएछे 14.2 feet आहता थे के हाई आपका गाशे 17.2 feet और तक 17 पीट उकती गोड़ो होते पाड़े ताहो ले बॉला ही यह यह ते बादे यह लाग्शा शेपट निए लाग्शा शुने गोड़ा होतो आगे और होती ताहुना तुमकी को थेरियम कि इनकी को थेरियम है अमें बेस्थानिक दबॉल शेये लोगते हैं हाथी का एक और पूर्वच है डैनो थेरियम जो मियोसीन के मिडल से लेकर प्लीस्टोसीन के शुरू तक रहते थे ये करीब 3.5 से 4 मीडर तक उचे हो सकते थे ये बहुत हद तक आज के हाथियों की तरह ही दिखता था इनके दातों को छोड़ कर इनके दात बड़े ही अजीब से थे और एक्टे डिफ्रेंट एक टास्पूल ओपर बैखा नोर बदले निशेदी के बैखा दूँ तो किन्तों ये ये तो हाथि डारेक्ट एंसेस्टर शो तो एटा बॉला ही जाए जे और आखिर में ये है आज के हाथि इंडियन म्यूजियम में हमने सिर्फ इंडियन एलिफेंट का स्केलिटन देखा है जिसे एशियन एलिफेंट भी कहा जाता है मगर असल में आज के हाथि दो तरह के होते हैं आफ्रिकन एलिफेंट और एशियन एलिफेंट जो दिखने में थोड़ा सा अलग है उचाई में आफ्रिकन एलिफेंट्स कली 11 फीट तक और एशियन एलिफेंट्स आट फीट तक हो सकते हैं एईटा होलो इंडियान एलिफेंट्स केलिटान एईटाने हाती फूरे जागे तुपर नब बोंस हागे ना तो जोने इटा शूर नी आज के जमाने में हाथी जमीन पर चलने वाला सबसे बड़ा जीव है मगर इनके आईवरी दातों के लिए इने पोचिंग किया जा रहा है जिसके बज़े से यह एक एंडेंजर स्पीशीज है हम सभी को जागरुक होना चाहिए ताकि यह शांदार जानवर प्रिथवी से गायब न हो जाए आखिर गनेश जी के पास भी तो हाथी का ही सर है अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजे शेर कीजे और सब्सक्राइब बटन को तो यार ऐसे दबाओ जैसे कि तुम्हारा हाथ ने डाइनसार का पंजा हो और हाँ आप सभी को गनेश चतूत्ति की शुभकम नाए और हाँ और हाँ और हाँ और हाँ और हाँ प्राँ और हाँ बिर भी से लिफुजब है उना नताली करते हैं औो को अजय ए्याहति.